चलो शुरुआत करते हैं क्लास की मौडरन भारत आधुनिक भारत माना जाता है कि 1707 के बाद से औरंग जेव की मृत्स से हमारा ये एक दौर शुरू होता है मेरी क्लास के कुछ नियम होंगे उस नियम को बहुत ध्यान से सुनो और समझ लेना पहली बात मैंने इस क्लास के पीछे बहुत महनत की है जो कहानिया बनानी है जो सेक्वेंस रखना वो रखका है आपका सिर्फ एक काम होगा बड़े ध्यान से सुनो इसे आपका सिर्फ एक काम होगा जैसा मेरा नोटस है उसको वैसे ही लिख लेना और उसको class के class में ही मैं लिखाता जाओ उसको memorize करते जाओ उसकी imagination करते जाओ उसकी memorize एक एक शब्द मैंने कोशिश की है कि मैं minimum से minimum word में उसको लेके जा सकूँ बस आपका काम है class में ही उसको memorize मैंने बहुत pictures रखी हैं बहुत सी चीज़ों को visualize कराया है लेकिन आपका जो basic work है वो है किसी भी हालत में class को as it is जहां पर जो point लिखा है एक micro point भी अगर लिखा है तो उसको as it is खा जाओ वो copy को बिल्कुर चाट के खतम कर दो तुम बस इतना ही कर देना और एक हफते बाद मैं तुम्हें miracle दिखाऊंगा बस आपका इतना ही काम है कोई दिमाग नहीं लगाना कुछ नहीं करना है जो मैं बताता जा रहा हूँ जिस तरह से मैंने महनत की है जो sequence मैंने रखा जो research मैंने किया है बस तुम बस जैसे जैसे चीज़ें होती जा रही है एक एक बात को जो notes में लिखा है बस इसको उतना ही खा जाओ इसको एक भी शब्द अगर preposition भी है तो छूटना नहीं चाहिए तुमारा बस इतना कर लो off जहां लिखा है r जहां लिखा है will जहां लिखा है सब कुछ खा जाओ बस इतना काम कर लो एक हपते बाद तुम्हारा confidence आज से 300-400 गुना मैं बढ़ा दूँगा बस एक हपते का मुझे समय देना पर तुम्हारी जिम्मेदारी एक single word मिस नहीं होना चाहिए एक single word इतनी जिम्मेदारी ले लोगे बाकी जिम्मेदारी मैं ले रहा हूँ ठीक है इस subject की जो value है modern India की जिसे हम लोग कहते है मैं इसको colonial India कहता हूँ मेरे लिए वो modern नहीं आया थे ये मेरा वेक्तिकत है लेकिन चुकि अभी books में change हुए नहीं तो मजबूरी है ठीक है तो मेरे लिए वो अंग्रेजों का उपनी वे श्वाद भारत था गुलाम भारत था modern हम बहुत पहले से थे तो ये मेरी वेक्तिकत है जो इसलिए मैं अपना भी point of view रख दिया अब हम यहां से शुरुवात करते हैं और सबसे जादा prelims के जो question होते हैं वो mains के भी वो तुमारे सबसे आता है modern इंडिया से आधनिक और दूसरा आता art and culture history के ये दो पार्ट जिसके पास cover है वो कोई भी exam हो आप में से बहुत से लोग state exam दे रहे हो अब जो मैं कराने जा रहा हूँ state exam भी तुमारे सामने से बिछा पड़ा होगा एक एक बस वर्ट चाहे वो कहीं से भी source हो it doesn't matter बस आपका काम बस वही है एक एक line एक एक point जहां arrow गया वो arrow जहां पर point गया वो point जहां पर word है वो word वो बस तुम्हें उतने steps याद कर लेना है हो जाएगा बाकि सब मुझ पर छोड़ दो चले शुरुवात करते हैं तो हमारी कहानी की शुरुवात जो होती है जैसे कि हर कहानी की शुरुवात होती है हमारी कहानी की शुरुवात होती है scenario before 1857 मैंने topics वो चुने हैं जहां UPSC attack करता है इसलिए कई बाए मेरे chapters के नाम अलग होंगे मेरी कहानियां अलग चलेंगी तो बहुत ध्यान से इसको बस आत्मसाथ करना तुम समर्पित कर दो मेरा एक ही रूल तुमसे चाहिए अपने आपको समर्पित कर दो मुझे कि हाँ गुरुजी जो बता रहे हो बस उसको वैसे ही खाना है मुझे कुछ नहीं और सोचना है इसमें ठीक है तो भारत में यूरोपियों का आगमन अब बस लिखते जाओ और मैं कहानी जैसे इंट्रेस्ट में सुनाता जा रहा हूँ वैसे सुनते जाओ ठीक है और क्लास के क्लास में इसको मेमोराइज कर लो किसके बाद ये था तो कहते भी है सारी किताबों में भी है कि भारत में यूरोपियों के आगमन से ही जो मौडरन इंडिया आधुनिक भारत है या गुलामी का जो भारत है उसकी शुरुवात होती है मैंने इसको एक और नाम दिया सेनेरियो बिफोर 1857 यानी 1857 से पहले की इस्थिति क्योंकि इसमें भारती इस्थितियां भी बड़ी महत्पूर्ण थी भारती राजाओं की इस्थितियां भारती राज्यों की इस्थितियां ये सब कुछ यहां बहुत महत्पूर्ण था और हम अपनी शुरू करते हैं कहानी अपनी स्टोरी को आज शुरू करते हैं इस स्टोरी शुरुवात होती लेकिन हर कहानी के पीछे एक कहानी होती है मेरे पढ़ाने का जो तरीका होता हो वो कहानियों के साथ चलता है मैं कहानी को भारत में लेके नहीं आ रहा हूँ मैं कहानी को लेके जा रहा हूँ यॉरप में कुछ ऐसा हो रहा था जिसका प्रभाव अब भारत पे पढ़ने जा रहा है तो बड़े ध्यान से इसको सुनना ये 14 अताबदी, 15 अताबदी का यॉरप है ठीक है? जहां पर रोमन इंपायर है जहां पर तमाम तरह के प्राचीन राज्ये यहां पर है ये 14 सेंचुरी का यॉरप है जो अपनी बहुत सी रस्सकसी में फसा हुआ है अभी अभी ये पुनर जागरन हुआ है इससे पहले जहाँ अंधकार युग था क्या था? डार्क एज कि ये तुम्हारा काम है जितने भी लोग दाड़ी पे हाथ फिरा रहें न वो लिखते रहें इसके बाल मैं पटक के मारूंगा क्लास में येकीन कह रहा हूँ अगर मुझे मेरा एक हपते बाद जो मैं कुछ तुमें टेस्ट दूंगा अगर वो नहीं हुआ तो ये कलास में बहुत मैं पिटाई करूँगा सुबह पांच बजे सोया हूँ मैं रिसर्च करते करते तो ये मेरी स्थित्य है तो अगर मैं मेहनत करो तो मुझे चाहिए उतने ही देर में खड़े होके उठक बटक यां लगवाँगा जब तक ब्योश होके गिरना जाओ तो चलो जड़ा लगते हम इसमें बहुत ध्यान से 14th century का जो ये यॉरोप था ये अभी अभी रिनासा हुआ है इनका लोग explore करने लगे लेकिन हालाद बड़े जटिल है यहां बहुत अधिक ठंड पड़ती है ठीक है यहीं पर जो है बहुत ज़्यादा दिक्कते होती है यहां पर अभी आर्थिक प्रगती हुई नहीं है ये लोग struggle करते घूम रहे हैं ये लोग संघर्श कर रहे हैं जाड़े में इनके पास खाने के लिए नहीं है जमीनों पर बरफ पड़ी हुई है ये टेंपरेट जोन है बहुत अधिक ठंड पड़ती है हाँ पर खाने के लाले हैं फसल जो है वो जमीन ही जब पूरी बरफ के नीचे ढपी है तो कहा करेंगे ये आपस में छोटे छोटे हिस्सों में लड़ रहे हैं इनकी छोटी छोटी बाउंडरी है और इनकी महत्योकांच है लेकिन इस दौर में भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है इस्ट के साथ इनका ट्रेट था मैप बनाते जाना चीए मैप बहुत इंपॉर्टेंट है मैंने जातातर कोशिश की है मैप के साथ तुम्हें समझाने के चाले फ्री हैंड बनाओ इनका जो भारत इस्ट के साथ इनका व्यापार था जब ये पिछड़े हुए थे ये अपस में लड़ रहे थे छोटी छोटी चीजों के लिए कबीलों के फार्म में थे वो ट्राइब के फार्म में थे वो भैनक जलवाई उसे लड़ रहे थे थंड से लड़ रहे थे इसमें से जातर समुद्री लुटेरे हो गए थे ठीक है तो इनके पास जादा कुछ आय का साधर नहीं था और इन लुटेरों से के जो इंकम थी वो वहां के राजे सरकार भी लेती थी वहां की जो है गौरमेंट भी लेती थी लेकिन इनका जो ट्रेड रिलेशनशिप बना हुआ था किसके साथ इस के साथ इस पे surprisingly भारत के साथ लेकिन जो ट्रेडरू था इतिहा सबस्टिय जाना कैसे बदलता जा रहा है तो भारत से जो है ये जो मसाले जो रेशम जो मोती जो बहुबूल रत्न ठीक है ये सारे कॉटन ये सब लैंड के थू जाता था और इसमें भी अलग-अलग पावर्स का योगदान था अगर मैं बात करूँ ये जो लाइन मैंने खीची है ये बड़ी महत् वार्फ शी भूंपॉर्टन है यहां जब भारत से ये निकलता था तो ये जो हिस्सा है इस पे पर और ब्रवतों से पूचो इसमें क्या था अरम लोगों का प्रभुत्त था ये अरम लोगों देख रहे बड़ी important तीर क्या दिखा रहा है तीर दिखा रहा है कि व्यापार हमसे शुरू होता था और European क्या थे एक पर चेज़र थे आस्ट उल्टा हो गया है ना लेकिन उस समय पर चेजर थे लेकिन ये का डॉमिनेंस है अरब का लेकिन भूमद्य सागर से योरप तक किसका डॉमिनेंस है इस्पेन का भूमत सगर यह नि मेडिटेरियन सी जो आजकल विवाद का विशे बना हुआ है वहां से किसका डॉमिनेंस है इटली का डॉमिनेंस है इटली उस समय का योरप का बहुत ही ताकतवर देश था ठीक है जो इस व्यापार पे मोनोपली रखता था यानि वो क्या था एशिया से सामान लेता था भारत से सामान लेता था और बहुत अधिक फायदे पर बेशता था यॉरप में क्या होता यॉरप में मांग थी पागलपन था पागलपन था भारत का सामान चीन का सामान जो मसाला आइलेंड थे उन सब के सामानों की वहां पागलपन थी तो यह पूरा route था, वो दो पार्ट में divide था, ये कहानी बड़ी important है, पहला क्या है, जो land route, सारा व्यापार कैसे होता था, समुद्र से नहीं होता था, सब land से होता था, इसी में ही silk route ये चला जाता था, ठीक है, तो ये venus होते हुए, आप जानते हैं, प्राचीन silk route किस सरह से काम करता था, तो ये हिस्सा अरब के पास हो गया, और ये हिस्सा इस्पेइन के पास हो गया, चलिए, और ये profitable business था, profitable, भयनक जो है, वो lab का business यहां पर था, land route, इतनी दूरी, कई इसमें parties थी, सब अपना अपना हिस्सा लेटी थी, उसके बाद भी ये lab का हिस्सा था, सोचो भारत कै ये छोटे-छोटे यॉरप के देश दो थे, सब हिस्सेदारी लेते थे, उसके बाद भी वो lab पे बेश देते थे, इतना बेश कीपती सामान हम जो है वो करते थे और इसके बतले हमारे पार धेर सारा सोना चांदी और सारी चीज़ें हमारे पास आ जाती थी, चलिए, 14033 मे दुनिया को बेचरा है, लैंड रूट पे हम बाश्चा थे, भारत का भी शाषन अफगानिस्तान के उपर तक था, कोई जादा नहीं था, Central Asia से हम जारिकली जाकर हम जुड़ जाते थे, मद अशिया में सीधे घुज जाते थे, तो हमारा डॉमिनेंस था, रूट हमारे पास इंपायर जो की उस समय के बहुत बड़े इंपायर की रूप में था, तो ओटो मान समराज जो है, उसने क्या कह लिया, एशिया माइनर यानि की जो एशिया माइनर है, एशिया का ज्यादा तर हिस्सा उसको अपने कबजे में ले लिया, यहां तक क्लियर है, तो यहां तक क् empire जो समर कि इनकी अलग विचारधारा थी इनकी अलग रेत्रिवास थे थीक है इनका अलग वो सारा पहले से तो cig gekommen Empire जो है उसने क्या किया एशिया माइनर पे अपना कब्जा कर लिया और जो है उसमानिया सामराज जींसे हम लोग कहते हैं उसमानिया की या सामराजी की नीव रख दी, इससे क्या हुआ, कि जो पुराना trade route था, old trade route, comes under the Turkish rule, जिसे आजकल तुर्की ये कहा जाता है, Turkish सामराजी पे, ये क्या हुआ, उसके अंतर कता आ गया, आपने देखा एक बड़ी famous Erdogan करके, जो movie, web series है, इसी के उस पे बनी हुई है, तो old trade route comes under the Turkish rule, ठीक है, यानि कि जो पुराना व्यापार अगमार्ग था, वो किसके अंतर कता आ गया, Turkish साशकों के, Turkish साशकों के अंतर कता आ गया, इससे क्या हुआ, जो old trade route था, उसमें blockade आ गई, क्योंकि इनका पूरा, जो nature था, वो बिल्कुल अलग था, वो पुराने तरीकों से अल ज़्यादा फरक नहीं पड़ा, क्योंकि भारत किसी को कुछ बेचने नहीं जाता था, लोग उससे खरीदने आते थे, ये बड़ा अंतर वाली बात होती है, बेचने वाला दर्वाजे पर जाता है, लेकिन जब आप उससे खरीदने जाते हैं, क्योंकि वो superior position पर था, तो basically अरबों को बेचता था, अरब यहां पर भी अपना व्यापार कर सकते थे, लेकिन इसमें नुकसान हो गया European को, क्योंकि वो पूरी तरीके से state पर dependent थे, उनकी खुद की आए, उनकी जरूरते, मसाला, कपड़ा, वो कुछ दिए अपने पास रखते थे, तो ये क्या हुआ, स सामराजी के पास जाना पड़ता था, नतीजा क्या हुआ, यहां धीरे-धीरे दो राज्यों, नए यॉरप में दो नए राज्यों का जन्व हुआ, इस्पेन और पुर्तगाल, ठीक है, यह बड़े दुस्हासीत लोग थे, रिनासा होने लगा था, अंधकार यूग से निक होने लगा, तो लंबे समय से सोये हुए लोग थे, छट-पटा रहे थे कुछ अच्छा करने के लिए, तो वो निकल पड़े, उनके पास कुछ थानी, mostly वो लुटे रहे थे, समुद्री लुटे रहे थे वो, पाइरेट्स थे, ठीक है, और कोई भी एक structural source of income उनके पास नही थे, तो इस्पेन और पुर्तगाल जो है, अब वो तरपने लगे, क्योंकि यॉरप को इसमें हो गया, लॉस, यॉरप को होने लगा, लॉस क्योंकि आटोमान इंपायर ने क्या गया, ब्लाकेट क्रियेट कर दिया, अब दे वांट्स न्यू रूट टू रीच स्पाइस आइलेंड का मतलब क्योंता है, मसाला दीप, ये आया हुए एक्जाम में कोश्चन, UPPCS ये MPPCS किसी में आया हुए, मसाला आइलेंड किसे कहते है, इंडिया, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया का जावा सुमात्रा दीप जो है, वो क्या कहलाता है, मसाला आइलेंड कहलाता ह इतिहास में बार-बार इसका नाम आता क्या स्पाइस आइलेंड तो भारत जो दक्षन भारत का जो कोस्टल रीजन है और जावा सुमात्रा इंडोनेशिया का उसको उम लोग क्या बोलते हैं मसाला आइलेंड एक एक वर्ड याद करते चलो बस बस अब एक एक चीज याद करत जाओ खिलाडी कौन से आया मैंने हाइलाइट भी कर दिया इस्पेन और पुर्टगाल कौन सा इंपायर आया किस सन में ये वर्ड हिस्ट्री में आया हुआ है 1453 में किसका आया ओटोमान इंपायर बस दिमाग में चलते रहना चाहिए जहां जो लिख दिया बस उसको याद क डालो ठीक है अब क्या हुआ ब्लॉकेट हो गया तो इन्हें नए मार्गों की आउशक्ता पढ़ गई तुम लोगों को दिक्कत हो रही पीछे है अरे तो आगे हाजा कुर्सी उरसी लेकर बहुत जग है अजी इन्हें नए मार्गों की आउशक्ता पढ़ गई इन्हें नए मार्गों क्या उशक्ता पड़ गई जरा बुला के लाओ से बुला के लाओ से मैंने उसको बुला तो मेरी क्लास में कोई डिस्टर्बेंस नहीं होनी चाहिए तो अब ये चाहते थे कि कोई नया रास्ता मिले अभी तक लैंड पे था लैंड किसने रोग दिया ओटोमान इंपायर ने लेकिन इस्पेन और पुर्दगाल चुकि नए थे अब इन्हें किसी भी हालत में चीजें चाहिए थी अब क्या हुआ इन्हें प्रॉटेबल ट्रेड तो चाहिए था यानिकि इनको मुनाफे वाला व्यापार चाहिए था किसी हालत और वह भारत और एशिया इसके प्रमु यानि ये ओटोमान सामराजर से सीधे टकर नहीं लेना चाहते थे दूसरा योरप में क्या हो गया रेनासा हो गया लिखते जो ये प्ट्स रेनासा हो गया एक भी मेरा पॉइंट छूटना ने चाहिए तुबार एक सिंगल पॉइंट ने रोको मुझे को दूबारा पड़ा लेकिन एक सिंगल पॉइंट छूटना नहीं चाहिए तुमारा जो मैंने इसमें लिख दिया वो तुमारे लिए से कॉंस्ट्यूशन अब तो पुनर जागर नहीं रिनासा हो गया ठीक है अब रिनासा जैसे हुआ यानि कि वो उत्तेजित हो गया नहीं हमें निकलना है कुछ भी करना है इस दौरान उन्होंने क्या कि धेड़ सारे पाइरेट शिप बना लिये थे खुब समुद्र में नहीं नहीं होता है लूट पार्ट करना तो इनके शिप में इन्होंने आर्म जैसे आज नेवल शिप आया ना उसका अमेरिका का हराल्ड आया तो वो क्या है वो आमस एन अम्मिनिशन से भरा हुआ है तो ये लोग जैसे भारती यह भारती अपने उसमें तोप लेके नहीं चलते भारती तो मुसली हीरा, सोना, चांदी, मसाला जो हमारे पास था वो हम लेके चलते थे ये चुकि इन्हें रात दिल लड़ना पड़ता था इन्होंने क्या किया पोर्टेबल तोपे बना ली जो सिल्क रूट से इनको बारूत मिला था चाइना से उस चाइना के बारूत को इनोंने तोपों में भर लिया और जहाजों पे तोपे रख ली इस तरह से इनके जहाज बड़े लीधल हो गये है, इनकी सेनाये चलने लेगी, इनका हर नाविक जो था वही सैनिक भी था, जो चप्पू चला रहा था, वही तलवार भी चलाता था, तो इनके यहां नियम थ को दूआज हैं थी इतना कम रिसोर्स था कि एक दूसरे के जहां लूट ते रहते थे तुम लोग पारेट्स और क्रेवियन मूवी नहीं तो क्या करता तो राजा इनको सजा दिलवा देता था कि तुम अच्छे लूटे रहे नहीं हो हमारा हिस्सा नहीं उसको फांसी दिलवा दो तो उनको पानी में भी सर्वाइब करने के लिए लड़ना है और जमीन पर अगर आए और टैक्स नहीं भरा राजा का पेट नह हो गया इन्होंने नहीं रूट्स खोजने शुरू कर दिये बुनर जागरण हो गया था जो बंधन था वो खत्म हो गया तो यह बोले अब यार बहुत हो गया हमने बहुत गरीबी देख ली अब हमें कुछ न कुछ करना होगा डू और डाई कंडिशन राइट और वेस्टर बेचे भी तो कहां बेचे बेचे भी तो कहां बेचे ठीक है वो हर चीज के साथ वाइन वाइन और ब्रेड खाते थे यह लोग क्योंकि भई अंगूर वहां बहुत पैदा होता है मेर्टिन के असपास वह क्या सैट्रिक फूट के लिए जाना जाता था तो अंगूर इतना सबस्था पैदा होता है कि उससे सब्सक्राइब बनाते हैं तो आज भी देखो उनका जो टोस्ट होता है वरोता है टोस्ट तो ब्रेड़ और वाइन वो लेते हैं आप कभी वी आप जाएंगे यहां पर आप जो मेहमान बनके तो आपको वाइन और ब्रेड दिया जाएगा यह इनका custom है तो क्या हुआ खोजी थे इसी में से ही Spain का एक खोजी था 1494 में Columbus ठीक है इसको पूर यह सब सब पागलों की तरह भारत को खोज रहे थे इस्ट को खोज रहे थे यह निकला था भारत को खोजने ठीक है लेकिन पहुंच गया अमेरिका उल्टा निकल लिया Atlantic पे 1494 एक एक डेट याद रखना कहां का था इस्पेन तो मैंने यह जिक्र क्योंकि अभी तुम्हें बताऊंगा बड़ी अध्भूसी चीज तुम्हें पता चलने जा रही है ठीक है दूसरा चुकि इस्पेन अभी नया नया था उसको प्रतगीज भी थे पुर्तगीज भी वासको डिगामा ठीक है वासको डिगामा जो कहां था पूर्तगाली था कौण सा था पूर्तगाली था एक एक लाइन ध्यान से एक फ़र्ष्टय यूरोपी एन हुई started trade with India पहला European जिसने भारत के साथ सीधे व्यापार शुरू किया कौन था वासको डिगामा क्योंकि भारत यौरोप से डारेक्ली नहीं जोड़ा था अर्बों के माध्यम से जोड़ा हुआ था तो फर्स्ट यौरोपियन हुइ स्टार्टे ट्रेड विद इंडिया पहला यौरो जाली थे तो 1498 में वासको डिगामा पहुचा लंभी यात्रा तुम जानते वो तो कहानिया सबी जानते वो जहाज के पीछे पीछे आया कोई कहता भारत की खोच की भारत खोड़न किया तो जो खोच की तुमने भारत तो फर्स क्लास चोड़ाई में था तुम्हें खोजना देना और यॉरप में पागलपन था भारत के सामान के लिए मसाला दीपो के सामान के लिए पागलपन था तो वो किसी भी हालत में उससे निकलना चाहते थे अब क्यों इनको याद रखा जाता है क्योंकि इन्होंने यॉरप की दशा दिशा बदल दी कोलंबस निकला तो उल आधिवास मार दिया है अब यह लैंड रूट ब्लॉकेड हो चुका है ओटोमान इंपायर डील नहीं कर रहा है तो इन्हों ने क्या किया घूमना शुरू किया यह जो पॉइंट देख रहे हो यह बड़ा खतरनाक बिंदू था ठीक है बड़ा खतरनाक बिंदू था कई बार वर्षावन का चितर कैसा आई है तो यह वर्षावन के चितर के रूप में आ जाता है और यहां बीमारियों की वज़े से यह एउरोपियन मर जाते थे फिर वो आगे बढ़ते थे तो इसने क्या किया यह पहुँच गया साउथ अफरीका के कोस्ट पे यहां देखरो पॉइ हारत का रासंता मिल जाता है हिंद मासाहगर में यह प्रवेश कर जाते यहां पेर्गई न कर तुम देखो कि घर सारी यूरोपियन यहां से चलते हैं तो पहले यहीं फसके मर जाते थे फिर धीरे ये आगे बढ़े और आशा अंतरिप Cape of Good Hope बोला जाता है इसको वहाँ पहुँच गए यहाँ से जब टर्न लेते तो वो इंडियन ओशीन में प्रविश कर जाते हैं उनको पता है कि अब अपार धन का रास्ता मिल गया तो जो वास्को डिगामा उसकी सबसे बड़ी जो खासियत थी उसने यॉरप को खास्ताव पर पुर्टगाल को अगले सौ सालों के लिए सुरक्षित कर लिया ये रूट खोज के क्योंकि लैंड रूट वो खोजी नहीं पार रहे थे कैसे पहुँचे भारत इस रूट की वज़े से पूरे यॉरप में एक नया संचार पैदा हो गया और यकीन मानिये जो तब से लेकर आज तक इस पूरी कहानी में आपको समझ में आएगा कि जो कुछ भी उनके पास है वो हमारा ही है और इस रास्ते ने कैसे भारत की बरबादी और कैसे यॉरप का इतिहास लिख दिया इससे पहले तक तो ये चमरा खाते थे ये जो है जाड़ों इनके पास खाने के लिए नहीं होता था ये जमा हुआ मांस खाते थे मच्छनिया जमा के रखते थे इनके बस खाने के लिए नहीं था तो इस यात्रा में जब हो गया आपने कहानी सुनी होगी कि यात्रा में जितना भी खर्चा उसका 60 गुना जादा इसने कमा लिया था जब यह पहुचा तो वहां का राजा तक पागल हो गया कि भाई यह क्या है और इतना जादा लाब उसको यहां से प्राप्त हुआ बेहिसाब लाब प्राप्त हुआ ठीक है तो खेर कहानी आगे बढ़ती है फिर यह मेडागासकर से होते हुए अफरीका और मेडागासकर के बीच से होते हुए यह रूट आगे फॉलो करता है ठीक है आगे जब यह पहुचता है तो यहां पर तुम्हें जिग-जैक दिखाई पड़ रहा है मैप पर दिखाई पड़ रहा है नंबर तीन बड़ी खास बात है इस रूट पर यहां पर अरबो का शाशन अरब जो थे वो अरब सागर में वो क्या करते थे चुकि यहां से ट्रेड होता है इसलिए नाम अरब सागर रख दिया गया था इसका तो अरबो का आधिपत्य था जब पुर्तगाली इस रास्ते से होकर गुजरे तो उन्हें इस ट्रेट उट पर किसका सामना करना पड़ा उन्हें न ब जो उनको राइवल हुआ व्यापार में जो उनको सबसे पहले मुश्किले सामना करना पड़ा उन्हें किसके साथ करना पड़ा अरब के साथ करना पड़ा क्योंकि इस छेतर में अरबो का आधिपत्यता भारत पहुचने से पहले ठीक है लिको पुर्दगालियों का व्यापारिक संघर्ष या व्यापारिक प्रतिदुन्दिता पुर्दगालियों की व्यापारिक प्रतिदुन्दिता अर्बों के साथ हुई important याद कर लेना अर्बों के साथ हुई किसके साथ अर्बों के साथ हुई अब मैंने उपर map क्यों दिखाया था अच्छा जब यह यहां पहुंचे तो यह horn of Africa भी पहुँचे इसको हम लोग अफरीका बोलते हैं अफरीका को इन्होंने यहां से भी देखा अफरीका को इन्होंने तीन points पर देखा दो मैंने यहां निशान लगा है one two and three point ठीक है तो यह तीन point पर इन्होंने अफरीका को देखा आफरीका से इने क्या मिला यह बड़ा important बात है और कैसे योरप की तकदीर बदल गई यह जानी है तो मैंने क्यों Columbus का जिकर किया क्यों मैंने अफरीका अफरीका यह नहीं गुलाम slaves ठीक है slaves उनको वहां मिले तो क्या हुआ कि इन सबने कितना बेतहाशा काम किया इसको समझो अब यह triangle देखो बड़े ध्यान से उपर का map clear है बड़ी अद्भुत बात बताने जा हो जिसको बारे में तुम्हें पता होना चाहिए कि आखिर यॉरप की तकदीर बदली कैसे तो इस रूट में वो निकले यॉरप से उन्हें इस लैंड रूट का पोस्ट करना था कुछ अलग ढूड़ना था यह पहुंचे अफरीका अफरीका को उन्हों उन्हें तीन अलग-अलग क्लाइमेट तीन अलग-अलग बिंदूओं पर देखा ठीक है इसके बाद यह पहुंचे भारत में अभी हम भारत के बारे में बाद में बात करें लेकिन अभी तक इनकी तक दीर कैसे बदली जरा यह देखो आगे चलकर यह प्रॉफिट बेहिसा में शुरुवाती दोर में जब गए तो सोना सोने की खदाने अफ्रीका में बहुत पाई जाती है गोल्ड माइंस कॉंगलोमरेट्स पाई जाते हैं और दूसरा हाथी दात क्योंकि वह प्राकरतिक समपताओं से भरा हुआ है ठीक है वह नाच्रल रिसोर्से से भरा हुआ त उन्होंने साइंस टेक्लाजी इन सबसे दूर अपने कभीलों में अपने जीवन में जी रहें लेकिन वह लंबे तकड़े हैं बहुत जादा जैनेटिकली वह क्या है वह हमारे ओरिजिन है हमारे जो आनवनशिक रूप से हमारी उत्पत्ती वहीं से मानी जाती है या वह बह जितने भी हैं जो आज बैट के मानवता अधिकार और यह जड़ा इनके बारे में जड़ा ध्यान से इनका एक ट्राइंगल इसको प्रॉफिट ट्राइंगल बोलते हैं ठीक है यह यूरप से अपना माल लेकर पहुंचते थे अफ्रीका ध्यान से इसको लिखते और समझते जाना अफ्रीका से जो नीग्रो गुलाम नीग्रो यानि की जो नीग्रोइड एक एंथ्रोपोजानिक वर्ड होता है जो जो है श्याम वरनिया जो है ब्लैक जिस हम लोग बोलते हैं नीग्रो नीग्रोइड होते हैं वो तो नीग्रो वो क्या करते थे अपना माल वो अफ्र अब तुम कहो कि सामान देके इंसान खरीद लिया लेकिन वो क्या करते थे बहुत चालाग थे इन्हों ने चुकि अब वो कोलंबस पहुच गया था अमेरिका और धक्षडी अमेरिका तक उसने खोच कर ली थी बेहसाब लैंड जिस पर मानो कभी गया ही नहीं बेहसाब भडा बेहसाब दौलत यह पड़ी हुई है वहां पे लेकिन उसको explore करने के लिए चाहिए क्या इनसान लेबर चाहिए भाई जमीन खोदने के लिए खेती करने के लिए तेल निकालने के लिए गन्नान पोने के लिए क्या चाहिए तुम्हें इनसां चाहिए मशीन तो तब के लिए मलब पागलों की हद तक ये पहुच गए थे और इंसान राज्य सरकार सांसद इनको बस केवल एक ही चीज रात दिन दिखता था इनके दिमांग बहुत डॉलर डॉलर उनका पैसा गूमता था इतने पागल हो चुके थे तो वहां से उन्होंने उठाया स्लेव गुला और आस्ट्रेलिया से लेकर जो है इस्पेन तक इन्होंने जो है गन्य की खेती की आगे चलकर जो खेती हुई है जितना भी काम होना था ये क्या करते थे वहां से गुलामों को खरीदते थे और बागानों मिलेकर चले जाते थे बागानों से जो भी निकलता था चाहे वो चुकंदर हो, चाय हो, कॉफी हो, ये बहुत ही हाई वैल्यू चीज होती थी, और वहाँ जब ये पहुंचते थे, अपनी जो छेतर थे, अमेरिका पहुंच गए, आपको बया दोगा न, अमेरिका में बोस्टन टी पार्टी हुई थी, जो आंदोलन हुआ था, तो उससे पहल बहुत बेरहमी से मारा उनको, उनकी सब चीजे छीन ली उन्होंने, तो ये क्या करते थे, यहाँ पहुंचकर गुलाम बेशते थे, और गुलामों के बदले वो प्लांटेशन प्रोड़क्ट ले लेते थे, उनके जहाज, ठीक है, तो गुलामों को जहाज से उतारा, मालों इंडिया इंडिया दिखाई पड़ता था, अमेरिका पहुंचकर उसका नाम रेट इंडिया रख दिया, इनके आखों में केवल इंडिया इंडिया, सोचो मेरी हम लोगी वैल्यू कहां तक थी, इनको खाली इंडिया दिखता था और कुछ नहीं दिखता था, तो वेस्ट इंडिज लेके गए और वहाँ पर बसाना शुरू कर दिया उनको, जो मध्य अमेरिकन दीफ हैं, कि वहाँ पर खेती बेहिसाब कराना है, गन्ना बुवाना है और तमाम तरह की चीज़े करनी है, तो वहाँ से उठाते थे अपनी जहाजों पर प्लान्टेशन प्रोड़क् और उसके बदले गुलाम खरीद रहे हैं, गुलामों को ले जाकर बागानों में बसाया, और गुलामों के बदले प्लान्टेशन प्रोड़क्ट उठाया, ले जाकर बाजार में बेज दिया, इससे क्या हुआ योरोप में बेहसाब पूजी आने लगी, एटलांटिक पार क पर बढ़ने लगा, और जब क्यापिटल बढ़ा, तो क्या हुआ, और जोगी क्रांत यानि इंडस्टियल रिवलुशन की निव पढ़ गई, और जब ये इंडस्टियल निव इशन पढ़ा, तो अब तो पूरी दुनिया की गुलामी की निव पढ़ गई, यह आज भी साल पहले तो पहलने के लिए कपड़े नहीं थे, खाने के लिए खाना नहीं था, अचानक से क्या हुआ, इसको बोलते हैं तिगुना प्राफिट, यह जो ट्राइंगल मॉडल है, तो और जोगी क्रांत, और जैसे और जोगी क्रांती हुई, अब बेहिसाब सामान पैदा हो कहानी बताई थी तुम्हें, अब सामान पैदा हो, तुम्हें बाजार खोजना है, कहां बेचोगे अपना कपड़ा, कहां बेचोगे सामान, तो बाजार जाके पहले हाथ मिलाओगे, अभी आएंगे ये, निकलेंगे, अभी निकलेगा ना, अलबुर्क निकलेगा वहां से अभी सब लोग निकलेंगे Dutch निकलेंगे, France, EC निकलेंगे British निकलेंगे न कोई Thomas Row के जो पहुंचेगा कोई जहांगीर के दरवार में, कोई कहां दरवार में क्यों निकलेंगे उन्हें बाजार चाहिए पिर जब वो बाजार लेने आएंगे तब उनको लगेगा यहर हम कब जबी कर सकते तो वो क्या करेंगे colonies बनाएंगे अफरीका को colony बनाएंगे भारत को colony बनाएंगे जहां जहां मौका मिलेगा colony बनाएंगे और उसके बाद क्या होगा exploitation शुरू कर देंगे यह लालच का ऐसा दौर चलेगा कि पूरा विश्व आस तक परिशान रहेगा इन कमबोक्तों के जब हथियार नहीं बिकते तो लडाई करवा देते हैं पुरी दुनिया में क्योंकि लडाई लडों के क्या हो रहा है तुम्हें क्या लग रहा है फ्री में अमेरिका हथियार दे रहा इजराईल को बाद में धीरे से बिल थमाएगा सर वो उस टाइम लिए आपकी सर्विस बिल है सर लडाई आपकी हमने मदद की थी सारा हथियार भी करा है सबसे पावरफुल लॉबी इनकी है हथियारों की जितना युद्ध होगा उतना इनको फायदा होगा इनकी एकॉनमी चलती है तो यह अपने लिए किसी को मार सकते हैं पूरी दुनिया को खाजा फिर क्या होगा एक्स्प्लाइटेशन का एक ऐसा दौर शुरू होगा कि भारत पूरी तरीके से निचोड जाएगा अफरीका पूरी तरीके से निचोड जाएगा तो यह है वो कहानी जिसकी वज़े से हमारी हो गई ऐसी तैसी अब सवाल यह है कि जब आपने पढ़ा कि European Power सबसे पहले दक्षिन भारत पहुंचते हैं क्यों दक्षिन भारत पहुंचते हैं समुद्र का जहाद पहले वहीं रुखता है क्यों सुरद जाके नहीं रुख सकते थे हुगली में जाके क्यों नहीं रह सकते थे अच्छा इदर मसाला डूड रहे थे सही एंसर कुछ और है देखो हाँ यहां बना दिया है देखो उस समय भी जो मुगलों का शाशन था चाहे जहांगीर या उससे पहले का शाशन जहाँ तो जो मुगल सामराज्य था वो नौधन इंडिया में बहुत डॉमिनेंट था मुगल साउथ में नहीं पहुंच पाए थे ठीक है और मुगलों का जो डॉमिनेंस था वो काफी जादा नौर्थ इंडिया में था तो अंग्रेज जहाज में कित्ते लोग आएंगे कि वो जाकर मुगलिया सल्तनत से टकर नहीं ले सकते इसलिए उन्होंने कभी भी नौर्धन इंडिया में जाने की गलती नहीं की जब तक की विलियम हॉकिंस ने जाकर कुछ मांगा नहीं था कि हमें एक सूरत में फैक्टरी डालने का मौकद हो या उसमें लेकिन हुआ गया कि जो विजय नगर सामराज्य था दक्षिन में जो कि सबसे ताकतवर सामराज्य था धीरे धीरे विखरने लगा ठीक है जो विजय नगर इंपायर था वो विखरने लगा और धीरे धीरे जो कोस्चल एरिया थे वो उसके पकड़ से दूर होते चले गए चोल, चेर, पांड या आपस में क्या हुआ इन्होंने रिवैलरी शुरू कर दी और जब युद्ध होता है तो क्या होता है जैसे मालो आज इसराइल युद्ध हो रहा है तो हमास दुनिया भर से मदद मांग रहा है इकनामी की कमी है, इसराइल भी कही ना कहीं से कुछ ना कुछ लेगा, क्योंकि भाई दिक्कत हो रही है, तो यह दिकिला करता है, पैसा drain कर देता है, पैसा सोक लेता है, तो ऐसे condition में जो राजा होते हैं, उनको अगर कोई आ करके atить हैं, भाय तकम तुम्हें इतना profit देदे इतना business दे देंगे, तो वो क्या होता है, हाँ ठीक है ठीक है आजाओ जाओ तो उसको यह नहीं सुझाई पढ़ता है उसको लगता है यह ट्रेडर्स ही तो है व्यापारी ही तो है जिसे चाइना है कोई भी देश श्रिलंका कर्ज में डूबा हुआ है अच्छा सुनो हमाई से अगर तुम्हारे आप पोर्ड बनाएंगे अ तो क्या होता है चाहिए श्रिलंका हो गया चाहिए वो चटगाओं हो गया चाहिए वो कहीं पर भी होगा तिब्बत भी कहा रहा है कि अच्छा रेल नहीं बिचा सकते है बोले हाँ चाहिना कर रहा हम बिचा देंगे तो सेम चीज आज भी चल रही है तो यह भी वहाँ पहले वो कहां पहुंचे दक्षिन भारत अब ज़्राद ध्यान से सुनो सबसे पहले कौन पहुंचा पुर्टगीज तो पुर्टगाली पहुंच गए इन्होंने अपने टेट सेंटर कहां कहां डाले कोचीन गोवा दमन्दीप ठीक है जिसे उस समय कोची कहा जाता था ठीक ह ध्यान से अब एक एक पॉइंट लिखते जाना फर्स्ट यूरोपियन टू ऑक्यूपाई पॉड़िचेरी जिसे पुड़ुचेरी आज के समय में कहा जाता है पहले यूरोपियन जिन्होंने पॉड़िचेरी को ऑक्यूपाई किया था उसका अधिकरहन किया था वो कौन थ पॉर्दगाली थे यह पॉर्दगालियों की कहानी चल रही है यह पॉर्दगालियों की कहानी चल रही है तो पहला कोश्चन यह था कि यह उत्तर भारत क्यों नहीं गए दक्षण क्यों गए उसका सबसे बड़ा कारान था मुगलिया सल्तरन से वो लड़ाई नहीं लड़ स जो पॉंडीचेरी वो कौन थे पूर्टगीज याद रहेगा पूर्टगाली पहले यॉरोपियन थे जिन्होंने पूर्डीचेरी को या पॉंडीचेरी को अधिगरण किया अब कुछ और मज़ेदार बात है एक लाइन और यहां लिख लो यह जो चीज है आगे बहुत काम आ आने वाली है पूर्टगालियों के पास बहुत ही स्ट्रॉंग शिप थे जैसा भी कहानी बताई कि उनको वहां लड़ना पड़ता था तो वह तोपे भी लगा के चलते थे बारूत भी चलते थे उनके नावी के एक हाँ से चप्पू चलाते दूसरे हां से तलवार चलाते तो कुल मिलाकर उनकी मजबूरी थी वहां पर सर्वाइवल करना था तो जो पूर्टगीस थे या जो यूरॉपियन अगर आगे चलकर तुम देखो के पूरे यूरॉपियन दे हैड वेरी स्टॉंग शिप्स उनके पास बहुत मजबूत जहाज थे इसी लिए अगर हम यहा साइन याद रखना तो लेंद पर जो है यानी जमीन पर भारत मजबूत था ठीक है यह आप का मतलब मजबूत है साइऑ यह अप तो लैंड पर धारत मुच्बूत था भारत की सेनाए मद्पूत थी बटाELL वोटर्स पानी में समुद्र में पूर्टो जए पूर्ट्गल य इस चीज का बड़ा ध्यान रखना आगे चलकर तुम देखोगे इतिहास की दिशा बदलने में औरंग जेप से एक बहुत बड़ी गलती होगी और वो इसी फैक्टर की वज़े से होगी हर चीज का एक कारण है अगर वो कारण समझ गया तो कहानिक साथ जोड़ जाओगे ठीक है चलिए अब कुछ और चीज़े लिखिए तो पंदरा सो दस कब पंदरा सो दस पंदरा सो दस में गोवा को अलफासो डी अल्मुकर्क ने कैप्चर कर लिया कब पंदरा सो दस में तो पहुँचा गोवा किस से कैप्चर किया बीजापुर के सुल्तान से बीजापुर सल्तरत से बहुत इंपोर्टेंट है ये बात किस से किया फ्रॉम याद रखिएगा गोवा को सबसे किस ने कैप्चर किया पंदरा सो दस में अल्फासो डी अल्मु थे ऐसा नहीं कि ये चुकि समुद्री लुटे रही तो थे इन्हें सर्वाइवल के लड़ाई लड़नी थी तो ये पुर्तगाली जो है वह बहुत कुरूल थे और बहुत लालची थे लालच का तो तुम्हें अंदाजा हो गया होगा ये कितने भैनक लालची थे ठीक है तो इन्हों ने क्या किया ये व्यापार करने के साथ साथ ना ये पाइरेसी भी करते थे चोरी ये पाइरेसी भी करते थे चोरी करते थे और अब ये चुकि नॉर्दर इंडिया में खुल के तो जा नहीं सकते थे क्योंकि वहां मुगल सामराज्य था तो ये क्या करते थे ये ब हमारे उपर फॉर्जम लगाते हैं दाएज ये लेकर आए भ॥ रस्टाचार ये लेकर आए और हमारी किताबों में डाल दिया तो ये बहुत क्रूएल बहुत है वो उarna गुझंग साफिक लाल ने कि बेशते थे वो घुसते थे बेव बंगाल की खाडी में और हुगली को उन्होंने अपना बेस बना रखा था जो हुगली रीजन था जो इसका मुहाना बेव बंगाल की खाडी में खुलता है उसको उन्होंने अपना आधार बना रखा था याद हो गया अपना आधार बना सांकारी के यह चुपँ चुपँ माल बेशते थे कहां पर बंगाल की खाडी में और besin Gradow कहां वो सामान कहा रखते थे हुगली के मुहाने पर हुगली को इन्होंने आधार बना रखा था हुगली नदी को तो उसका मुहाना जहां खुलता है वही चोरी छुपे अपना माल इकठा करके रखते तो धीर धीर अंदर यंदर बेशते रहता कि मार्केट का पता चल सके क्य तो यह बड़े ग्रीडी थे अब इसमें एक एक रेक्टर और लेकर आता हूं यहां तक तो बहुत बेसिक चीजे हैं ठीक है यहां तक कोई कोश्चन पूछो एनी कोश्चन देखो जल्दी से कोई क्रिवीजन मारो फिर एक पर्सन को में लेकर आ रहा हूं यह आगे चलका रितिहास का कोर्स दूसरी तरह से बदलेगा कोई कोश्चन होना तो पूछो इस पारेत क्या करते कभी खुल के सामान नहीं बेज थे नाथ पाइरेशी आफो चुपके से ऊपर कवर डालके नीचे सीडिन बेज देते नं कुरानी वाली है तो वह क्या होता का माल होता है इसे तुम कभी जाओगे कहीं किसी बाजार में तो बड़ा ब्रांडेट जैसे गड़ियों में होता है गड़ियों देंगे रोलेक्स लिखा होता है बिक्ती सो रुपए की है देखा ना जूता नाइकी का होगा कि यह तो अच्छी तरह जानते हो यह पारेस ही होती है बन्लब उससे कमपणी को नुकसान होता है जीए करता है चोरी छूपए सामान बिना राज्य को टैक्स दिए बिना इसको भुकतान किये वह कुछ चुपचाप बेशते रहते थे तो इन्होंने क्या कि था बेंगल से होत करते थे एक तरफ तो यह दिखाते थे कि हम बिल्कुल प्रॉपर काम करों पीछे से क्या करते थे अपना पूरा बेस्ट यह बताना जरूरी है कि हाँ इसका पूछने ट्रेंगल यॉरोप से निकले अपना माल लेके ठीक है यॉरोप से चाहिए सिल्क सिर आ रहा हो कहीं सभी हो जो भी माल है यह पहुंचे अफरीका ठीक है अफरीका में यह सोना चांदी सोना हीरा गुलाम हाथी दांत यह ले लिया ठीक है इसके बदले अपना सामान बेज दिया इनको इन पाउच निए बोलते हैं उसमिंगोगे पांच साल का बच्चा बना लेगा तो यह यहां बेच नहीं सकते थे इसके बदले वो खरीदते क्या थे गुलाम यह ट्रेट को वहां इंड नहीं करते थे इनका ट्रेड 360 डिग्री चलता था तो इनको गुलाम क्यों चाहिए थे क्योंकि इनका सामान बहुत अच्छी गुडबता का नहीं था तो ये टॉप मार्केट में उसको बेच नहीं सकते थे तो उसके बदले उन्होंने ऐसी चीज उठा ली के लोगों को मारा पीटा जंजीरों में जकडा ठीक है और इनके बदले इनसान खरीद लिए तो वहां पर उन्होंने डाला फिर इसको लेकर अट्लांटिक के पार चले गए पूरा जो दक्षणी अमेरिका अमेरिका नॉर्थ अमेरिका का सेग्मेंट है और वहां जाकर इन्होंने उनको इन्फानाइट टाइम लेबर्स में कनवर्ट के दिया रात दिन काम कराना ठीक है और उसके बतले क्या वह प्लांटेशन से से काम चला रहे थे कुछ सामानों को बतले इंसान खरीड लिए और ये ले जाकर फिर बेशते थे और इससे क्यों उनकी एकॉनमी चमक गई क्योंकि मिनिममम लागत में मैक्सम प्रॉफिट था इनका और फिर यही पूझी जो थी वही उन्होंने आगे चलकर और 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 यहीं करान दिपार तो इन्हों पूरे दुनिया को अपना गुलाम बनाने की सुच तो बहुत ही खतरनाक चक् होसते थे सामान अपना दे उसके बदले वह जहाज में गुलाम भर लेते थे वहाई पर उनके फॉर्म थे जैसे जानवर बेचे जाते ना कि इतनी भेड़े ले लो इतनी बक्रियां वैसे वहाँ फॉर्म थे यूरोपियंस के जो इनसान बेचते थे तुमने स्लेव ट्रेट के बारे में नहीं पढ़ा तो वही था तो वह जहाजों में उनको तो शादी करने की अनमत नहीं थी बच्चा किसी और जहाज में चला गया पिता को किसी और जहाज में किसी और कंट्री में भेज दिया पतनी को कहीं और भेज दिया उनके गले में जंजीरे बांद के रखी जाती थी हाथ पैर और गले में वो सीधे खड़े भी नहीं हो सकते थे उनको बाड़े में रखा जाता था तो मैं पता होना चाहिए जो पूरा ऑस्ट्रेलिया है ना ये गुलामों से बसा हुआ है तो इन्हें बाड़े में रखा है आगे चलकर भार में 15-20-20 लोग वहीं पर इन्हें सौच करना होता था वहीं ट्वाइलेट था वहीं खाना खाने को मिलता था आगे चलकर ये दिन में ज्यादा खाना ना खाले इसलिए इनके मूह पर पट्टी बांदी जाती थी लोहे की पट्टियां तो इन लोगों ने मिट्टी खाना श जाता था गर ये थोड़ा भी विश्राम कर लेते थे तो जानवर से भी बुरा बरताव इनके साथ किया जाता था तो ये उनके व्यापार का ये हिस्सा है तो पुरी दुनिया के खून से लदा हुआ है इनका पैसा चले आगे अब आज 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 हम इस सेग्में में पहुं तो ये बेसिकली पुर्दगाली राजा से अनुमत प्राप्त करके जब गोवा जीत लिया पुर्दगाली ओने तो ये गोवा पहुंच गया है फ्रांसी में तुम इनके चर्च देखते हो कि वाइट कलर वाला ठीके पिच्चरों बड़ा दिखाते हैं अब समझो इसको तो ये बेसिकली इस्पेन के मूलनिवासी थे जो वहाँ पहुंचे ये बेसिकली मेंबर ऑफ जीसूट ओर्डर लिखो इसको ये सोसाइटी ओफ जीज़स के संस्थापक सदस्यों में से एक थे जीसूट ओडर का मतलब होता है कि जो एक संस्था है जो इसाइयत को फैलाने का उसके जो है वो टीचिंग्स को पूरी दुनिया में प्रॉस्परस करने का जिम्मा लेती है तो उसके member थे ये founder member थे ये बड़ा important document है तुमारे लिए तो society of Jesus के संस्थापक सदस्यों में से एक थे आगे चल गए इनको संत का दर्जा दिया गया तो Francis Xavier से Saint Francis Xavier हो गए थे इंडिया में नहीं हुई थी मज़ेदार बात है ये चाइना में मकाव दीब में इनकी डेथ हो गए थी बीमारी से फीवर आ गया था और इनकी तो इनकी जो अंतेश्टी हुई थी जो रिच्वल्स हुए थे वो हुए थे इस पेन और पुर्टगाल में लेकिन इनकी बॉड़ी जो रखी गई है वो गोवा में रखी गई है अभी भी वो ताबूत के अंदर उनको रखा गया है उनको संत का दर्जा दिया गया कि ये चमतकार कर सकते अब यह इतना महत्यपूर्ण क्यों है मैं इसको यहां क्यों पढ़ा रहा हूं ठीक है यह ने जंग दो तरीके से जीती एक तलवार के दम पे और दूसरा धर्म का प्रसार करके अभी तुम देखोगे कि जब यह ये यूरोपियन हमारे देश के आदिवासी इलाकों में तो जब वो अंदर जाएंगे चारे संथालों के पास जाएंगे इनको मूँ की खानी पड़ेगी और इनको समझ मिए का कि इसे लड़ाई करके नहीं जीता जा सकता क्योंकि इनके लिए खुने के लिए कुछ नहीं है यह तो जहां भी घेर के मार देंगे इनके यह ऐसी तै करवर्जन होगा क्योंकि आदिवासियों की कमजोरी अंग्रेजों को या यूरोपियन को समझ में आ जाएगी यूरोपियन वर्ड में यूज करूंगा कि वो गरीब हैं भारत की जाती है व्यवस्था की वज़े से वो परेशान है उनकी गड़ना कहीं हो नहीं रही है तो कई यह पाओगे कि नौर्थीस्ट उसमें से गायब रहेगा तुम पाओगे कि इनके विचारों का प्रसार बहुत आसानी सोगा और आज भी भारत में वैसा ही हो रहा है ठीक है आज भी भारत में वैसा ही हो रहा है बड़े लेवल पे कनवर्जन हमें देखने को मिल जाते हैं ठीक है तो अलफासों तो चला गया लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी छूट जाएंगी जो भारत में बहुत बड़ा बदलाव लेकर आएंगी ठीक है अब नतीजा क्या रहा नतीजा रहा मोनोपली इंट्रेड पुर्तगीज अगले सो सालों तक बेपनाह राजा बन गए ठीक ह और बेहिसाब एक्सेस प्रॉफिट इनके हिस्से में आना शुरू हो गया एक्सेस प्रॉफिट है टर्ण तो आज की कहानी में इतना ही किसन पूचा के पाफ गुड होप क्या है आशा अंत्री के पाफ गुड होप का मतलब था कि भाई अब इसके बाद मरने की नौबत नहीं आएगी तो आशा मतलब जग गई कि अब हम इंडिया पहुच जाएंगे तो वह जो टर्निक पॉइंट था वहीं से लगता था अब ह इंडिया पहुच जाएंगे अरब सागर में प्रवेश कर जाएंगे हिंदमा सागर में अब हमारे बचने के चांसे हो गए नहीं तो वह यात्रा इतनी लंबी थी ठकाओ थी कि जादा से जादा जो वास्को डिगामा के जो लोग थे वो मर गए थे रास्ते में अंत में उस से जहां जो लाशों के साथ रहना पड़ा या सब्सक्राइब फेकना पड़ा था तो यहां से जाने के बाद उनको समझ में आ जाता था कि अब वो सम्रत देशों की तरफ बढ़ चुके हैं इसलिए उसको केप आप गुड़ोप कहा जाता था और कुछ कौन सा इस वन वो कोई एक जगा नहीं थी वो पूरा एक जंगली एरिया हुआ करता था ठीक है बाद में नाम दिया उन्होंने वे नाम उनका दिया हुआ था अंगरी जो का पहले ये नाम नहीं हुआ करता था से होते हुए वर्षावनों के साथ ये एरिया लगता था कहीं मैंने इसका नाम पढ़ा था पर है आईवरी कोस्त तो इन्होंने बाद में ये नाम दिया अंगरेजों ने नाम दिया ये अफ्रीकंस का नाम नहीं था ये इसको इन्होंने बदनाम किया कैनिबलिजम के लिए कि वहां के लोग इंसान खाते हैं ठीक है सबसे पहले वो यहां पहुंचे थे इसका नाम अंग्रेजों नहीं कुछ दिया था जैसे इसका नाम Cape of good hope दिया था उसका नाम इनोंने Cape of death दिया था किस के पाफ डेथ दिया था और के पाफ इस्टॉंब भी था Cape of death भी था इसको कई नाम नहीं है तो इसको यहां पर पहुंचने कवाद उनको यह था कि मृत्य हो जाती है क्या होता था इसको भारत समझ लेते थे कि अब यहीं से मुड़ना है तो अंदर घुष जाते थे घूम कुक देखो इसके पहले सबसे बड़ा जो है जो चोल समाराज्य था Springs ते इंडिया की सबसे powerful नेवी थी वो चोल आसके समय थी उसके बाद वो समय यह के पतन होने के बास एक समय होता है को समय तो एक बार उपना और नीचे जाना होता है तुम्हें क्या लग रहा है यूरोपीन हमेशा अब ताकतवर बने रहेंगे नहीं फिर भारत की घड़ी आएगी तो एक समय था जब हमने हजारों साल तक राज किया तो अब धीरे-धीरे जब वह विखंडित हो जाएगा अभी इ यह उन्होंने एक लाइन लिखी थी कि भारत में राष्ट्रवाद नहीं है क्यों मैं अपनी क्लास में बार-बार कहता हूं कि कुछ भी हो किसी भी धर्म के हो किसी भी जात के हो राष्ट से उपर कुछ नहीं होना चाहिए इतिहास हमें यहीं सिखाता है कि राष्ट के उप पर कुछ नहीं है जब आप राष्ट के साथ समझवता कर लेते हो तो फिर विनाशी ही होता है तो भारत की जो गुलामी थी वह वही थी ठीक है तो उन्होंने और अंग्रेजों से केस पहले किसी ने कुछ किया खेर अभी यतना चलने दो बहुत इसमें जो है वो डेफ्ट में नहीं जाना है अभी हमें यह करना है कि मेरा जितना इन्फरमेशन है वो कैरी हो रहा है वहां तक किसी को कोई दिकत बस एक एक इन्फरम आपने बाद मैं टेस्ट लूँगा फिर बताऊंगा कि क्या तुमने सीखा है तो एक एक वर्ट तुम्हें है कहां से शुरू हुआ क्या लिखा क्या इंवर्टेट कॉमा में है जो चीज लिख दी वह एजटेस खा जो बस तुम इतना काम कर लो इतना कर सकते हो बाकि तुम हम हुआ हुआ है